हलो गाईज, वाट्स अप कैसे हैं, मुझे उंबीदे आप सब लोग बढ़िया होंगे मैं आपको इस वीडियो में दोस्तों Samsung Galaxy Note 10 Lite के बारे में बताने वाला हूँ हूँ हमारे बास से उठेक चल पर, जफरेंट Samsung Galaxy S10 Lite के बारे में बताने से पहले दोस्तों आपको बता दूँ यह Samsung Galaxy Note 10 Lite जैसा ही है, बहुत ज़्यादा चीज़ है, बिल्कुल सेम देखनों आपको मिल जाते हैं एकाथ दो चीज़ हैं, जो अलग दी गई है, वह आपको वीडियो को लास्ट में बता दूँगा लेकिन दोस्तों, Samsung Galaxy Note 10 Lite के बारे में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिए, तो हमने उस पर एक डीटेल्स में वीडियो बनाई है आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ, डिस्केस्ट नॉक्स में उसका लिंक दे दूँगा जाकरकर उस वीडियो को भी, दोस्तों, एक बार चेक कर लेड़े लेकिन उस वीडियो की तरफ जाने से पहले, इस वीडियो को लास्ट तक दिखना उसके बाद आप उस वीडियो पर switch कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों दोनों की price बिल्कुल same देखने को आपको मिल जाती है तो ज़्यादा time नहीं लेंगे Samsung Galaxy S10 Lite के बारे में आपको बताते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे आप इसकी design और build quality को लेकर करके तो no doubt design काफी जादा अच्छी है front में आपको infinity o display देखने को मिल जाती है back panel की बात करें दोस्तों यहाँ पे आपको back में triple camera देखने को मिल जाती है और यह दोस्तों back की जो body है वो plastic की body देगी है देखने को दोस्तों यह glass लगता है लेकिन plastic की body देगी है और यह आपको तीन color में देखने को मिलेगा black, white और blue अब camera की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको back में triple camera देखने को मिलेए जैसे कि आप देख पा रहे है वो इसका जो rear sensor है 48 megapixel का दिया गया दूसरा camera आपको देखने को मिल जाए 12 megapixel का ultra wide sensor देखने को मिल जाए लास camera दोस्तों आपको 5 megapixel का देखने को मिल जाता है जो कि macro shot के लिए दिया गया है तो दोस्तों दिखने में camera काफी ज़्यादा अच्छे लगते है और वाकी में अच्छे है कोगि आपको पता है Samsung का 48 megapixel का camera बहुत ही ज़्यादा heavy है आपके photo अच्छे निकाल के देगा और हाँ दोस्तों बात करें यहाँ इसकी display के वारे में तो यहाँ पे आपको 6.7 inch की Full HD Infinity O display देखने को मिल जाती है और यह display आपको Super AMOLED देखने को मिल जाती है और यहाँ दोस्तों यहाँ पे आपको इन display fingerprint sensor मिल जाता है और face unlock का option भी देखने को मिल जाता है और यह display आपको corning hold लग लगा आपको 5 के protection के साथ आती है overall दोस्तों display काफी ज़्यादा आच्छी है और सबसे अच्छी बात है दोस्तों इसका infinity o यहाँ पे दिखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लोग रही यहाँ पे आपको बीच में एक कैमरा देखने को मिल जाए है हाँ दोस्तों बात करें यहाँ पे इसकी battery के बारे में तो जो ऐसा कि आपको बता है 6.7 इंच की infinity o display amulet दी गई है तो उससा आप सुनों ने सोचा है तो battery भी बढ़िया डाली है इसमें आपको 4500 mh की battery देखने को मिल जाएगी USB type C port के साथ आएगा और 25 watt का super fast laser भी आपको देखने को मिल जाएगा और boxing के साथ ही आपको earphone भी देखने को मिलेंगे तो काफी ज़्यादा अच्छा है वैसे दोस्तों आपको पताई है कि flexible level के smartphone होते हैं उनमें 3.5mm audio jack नहीं दिया जाता है दोस्तों इसकी मुझे एक चीज सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है वो है इसका performance जे फ्रेंट्स Thank God के Samsung ने इसी इसको देखा और समझा और उन्होंने इस पर implement किया इसमें आपको Qualcomm का snapdragon 855 प्रोसर आपको देखने को मिल रहा और यह Samsung की तरफ से पहला flexible level का smartphone है जिसमें आपको 855 का प्रोसर देखने को मिल रहा है वैसे आपको दोस्तों पता है कि जिदने भी Samsung के phone आते है वो Exynos प्रोसर के साथ आते है तो finally दोस्तों इस पर Samsung ने बर किया इसलिए मैं Samsung को बड़ा सा थमसर देना चाहूँगा अगर आप देना चाहते है तो जल्दी से फटा फटा इस वीडियो का अधा सा थमसर दीजे अब बात करें दोस्तों प्राइज और एम वेरेंट की तो दोस्तों मैं आपको बदा दूए आपको एकी वेरेंट में देखने को मिलेगा 8GB 128GB स्टोरिस के साथ आएगा जिसकी प्राइज है वो 49,900 निडियारी प्राइज प्राइज है यह मतलब 40,000 रुपे आपको पे करने पड़ेंगे अगर आप समसंग गलेक्सी S10 लाइट को परचेस करना चाते हैं और हाँ दोस्तों लाँच डेट में आपको बता दिये कि आप इसको 4th February से ले पाएंगे offline और online दोनों तरफ से अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे मेरे opinion की तो दोस्तों मैं अगर आपको अपना opinion बताऊं तो no doubt Samsung का यह smartphone काफी ज़्यादा अच्छा है लेकिन दोस्तों Samsung का Note 10 Lite भी अच्छा है वो S Pen के साथ आ रहे है मैं आपको again बता रहा हूँ वो वीडियो को जाकर के जरूर से देख लेना मैंने आपको remind करा है क्योंकि दोनों की price दोस्तों बुलकुल same है उसकी भी price आपको 49,000 रुपे देखने को मिलती है और इस कीवी प्राइज आपको 49,000 रुपे देखने को मिलती है सारी चीजे सेम है प्रोसेसर इसमें आपको Snapdragon 855 दिया गया उसमें आपको Exynos का मिल जाता है बाकी केमरे में थोड़ा बहुत अंतर है बाकी डिस्पले, बैटरी सब कुछ सेम है उसका Advantage है दोस्तो S-Pen और इसका Advantage है केमरा और Performance चले दोस्तो आज की वीडियो के लिए पसंद है मुझे उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई है और हाँ चैनल पे पहली बार आए है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आकन को हेट जरूर से कर देना कि मैं यहां पे आपके लिए ऐसी नईनेम वाल से लेटे वीडियो लेकर के आता रहता हूँ और हाँ दोस्तो जाते जाते मैं आपको चीज और कहना चाहँगा जादा से जादा दोस्तो इस वीडियो को सेर कीजे मैं मिलूँ आपको ने इटरसिंग वीडियो को साथ अपता के लिए गुड़ बाई